ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है vitamins. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा nutritionandhealth वाले चैप्टर का अगला टॉपिक, दैट इज vitamins. अब न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में इससे पहले हम और भी टॉपिक कर चुके हैं, जैसे कि न्यूट्रिएंट्स, उसमें हमने पढ़ा था sources of nutrients, richest source, poor source. उसके अलावा हमने डाइटरी फाइबर्स भी पढ़ा था। तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो प्लेलिस्ट में आप nutritionandhealth वाली प्लेलिस्ट खोलोगे तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आपको नोट्स के साथ मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, दैट इज vitamins. अब ना इसमें हम मुख्यतः तीन चीजें पढ़ेंगे। पहले तो vitamins को कहते क्या है, दूसरी चीज उसकी डेफिशिएंसी से कौन सी बीमारियां होती हैं, और तीसरी चीज थोड़ा सा उसकी जानकारी कि भैया रिचेस्ट सोर्स क्या होता है, उसको और क्या कहते हैं, या इसमें कौन सी, आ, इसमें कौन सी थेरेपी दी जाती है, इस टाइप के जिस पे एमसीक्यू आए हैं। मुख्यतः हम ये चीज करेंगे। ठीक, तो vitamins पहली चीज तो उनके नाम पता होने चाहिए, सेकंड चीज उनकी डेफिशिएंसी से क्या होता है ये पता होना चाहिए। ठीक, तो सबसे पहले आते हैं विटामिन ए पे। यार ये तो हमको बचपन से पता है, विटामिन ए को रेटिनॉल कहते हैं और उसकी बीमारी से ज़ेरोप्थैल्मिया होता है, नाइट ब्लाइंडनेस, ये ठीक। इनफैक्ट विटामिन ए पे हम ना अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे विटामिन ए पे और ज़ेरोप्थैल्मिया पे, अभी इसी चैप्टर में, तो इसको हम अच्छे से तब समझेंगे। अभी सिर्फ नाम कि विटामिन ए को रेटिनॉल कहते हैं और उसकी डेफिशिएंसी से ज़ेरोप्थैल्मिया होता है। ठीक, अब आता है विटामिन बी। अब शुरू से अपन पढ़ते आ रहे हैं कि भैया बी से, विटामिन बी की डेफिशिएंसी से बेरी बेरी होता है। हाँ भैया ये तो सही है, मगर कौन सी बी से पढ़ते आते ना, वो तुमने बोला भैया अच्छा एक काम करो बी कॉम्प्लेक्स खा लो। बी कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है? बी कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है बहुत सारी बी होती हैं, तो इनको ना अलग अलग आपको इनके नाम पता होने चाहिए, इनकी डेफिशिएंसी से होने वाली बीमारियां पता होनी चाहिए। तो पहले तो देख लेते हैं कि भैया जो बी कॉम्प्लेक्स, बी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं तो कौन कौन से बी होते हैं। तो विटामिन बी वन होता है, बी टू होता है, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व। ठीक, तो एटलीस्ट ये आठ तो आपको पता होने चाहिए। ठीक, तो विटामिन बी, बी है ये, तो बी देखो आपको देखने में ही किसके जैसा दिख रहा है, आठ के जैसा दिख रहा है, बी आठ के जैसा, तो याद रखना कि बी टोटल तो है आठ। अब वो आठ कौन कौन से हैं? B one, B two, B three, उसके बाद B five, B six, B seven और फिर बी नाइन और बी ट्वेल्व। ठीक, पहले तो ये पता होना चाहिए। उसके बाद आता है भैया कि इनको कहते क्या है, तो एक एक करके समझेंगे। बी वन का दूसरा नाम आता है थायामीन। बी वन को कहते हैं थायमीन और उसकी डेफिशिएंसी से होता है बेरी बेरी। याद है हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं बी की विटामिन बी की डेफिशिएंसी से बेरी बेरी, पर कौन सी बी से? बी वन की डेफिशिएंसी से होता है बेरी बेरी। और वेर्निक्स कॉर्कोस साइकोसिस भी होता है और लैक्टिक एसिडोसिस भी होता है। ठीक, तो इसमें याद करने वाली चीज कि भैया बेरी बेरी, वेर्निक्स कॉर्कोस साइकोसिस और लैक्टिक एसिडोसिस। ठीक, उसके बाद रिचेस्ट सोर्स कौन से होते हैं? तो याद रखना रिचेस्ट तो होल ग्रेन होते हैं। होल ग्रेन मतलब अनाज, पूरा का पूरा अनाज दिख रहा है। ये ऐसा नहीं कि पॉलिश करके इसमें से वीट निकालिए। होल ग्रेन जो होते हैं ना आपके, ये दिख रहा है आपको होल ग्रेन, बहुत सारे अलग अलग आते हैं अनाज। तो ये होल ग्रेन बी वन या थायमिन का बहुत अच्छा है यार, रिचेस्ट सोर्स होता है। उसके अलावा ग्राउंडनट, मूंगफली जो होती है वो भी काफी रिच होती है थायमिन या बी वन में। उसके बाद एक और सवाल आता है रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस आरडीए। तो रिकमेंडेड डेली अलाउंस कितना चाहिए आपको? तो बी वन डेली आपको one to one point five milligram एक दिन में लेना चाहिए। ठीक, तो आरडीए रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस आपको one to one point five milligram per day thiamine का होता है। अब इसमें याद करने वाली चीजें, पहली चीज तो कि भैया रिचेस्ट सोर्स काय का होता है ये, आ, जो विटामिन बी वन होता है वो सबसे ज्यादा किसमें मिलता है? तो वो मिलता है होल ग्रेन में और ग्राउंडनट में भी काफी रिच होता है। तो इसको याद कैसे करेंगे कि जो बी वन होता है होल ग्रेन और ग्राउंडनट में काफी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो देखो बी कौन सा है? वन। ठीक, तो वन से क्या हुआ? वन से याद है जो अपन क्लास में फर्स्ट आते थे तो अपनी जो वो मार्कशीट होती थी उसमें क्या लिखा रहता था? गुड लिखा रहता था, है ना। और अपनी आंसर शीट में भी ऐसा गुड लिखा रहता था या ऐसा जी बना के सर्कल बना देते थे मैम लोग। तो G for grain, G for groundnut, ठीक है। तो फर्स्ट में आपको जी जी मिलता है, तो G for grain, G for groundnut, ऐसे याद कर सकते हो। तो बी वन जो होता है वो बी वन ग्राउंडनट और होल ग्रेन्स में काफी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। ठीक, दूसरी चीज आपको डेफिशिएंसी याद रखनी है, तो ये हो गया बी, तो बी वन से बेरी बेरी, समझ गए, तो ऐसे भी याद रख सकते हो। उसके अलावा वेर्निक्स, वेर्निक्स कॉर्कोफ साइकोसिस, तो ये होता है डब्लू, है ना। तो डब्लू में एक डंडी लगा दो तो बी हो जाएगा। तो ऐसे भी याद कर सकते हो, बी से बेरी बेरी तो कर लिया था, वैसे ही ये जो आपका बी है इसमें से आप ऐसे डब्लू को अलग कर सकते हो तो वेर्निक्स कोर्कॉफ साइकोसिस, ऐसे भी याद कर सकते हो। इनफैक्ट एक दिन में कितना चाहिए, तो बी कौन सा है, बी वन है, तो एटलीस्ट वन टू वन पॉइंट फाइव आपको पर डे में चाहिए, ऐसे भी याद कर सकते हो। ठीक, तो ये हो गया आपका विटामिन बी वन या थायमीन। फिर आता है vitamin B two. Vitamin B two को कहते हैं राइबोफ्लेविन, और इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, अर्बोफ्लेविनोसिस होता है, एंगुलर चिलाइटिस होता है, ग्लोसाइटिस होता है और कॉर्नियल वस्कुलराइजेशन होता है। और इनफैक्ट इसको एक और चीज कहते भी है, जो राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू है, इसको वॉरबर्ग येलो एंजाइम भी कहते हैं। इस पे एमसीक्यू आता है तो याद रखना, येलो एंजाइम या वॉरबर्ग येलो एंजाइम क्या होता है, तो Warburg yellow enzyme vitamin B two ही या राइबोफ्लेविन को ही कहते हैं। ठीक, अब फिर से इसमें याद करने वाली चीजें क्या है, ठीक है, ये तो देखो याद करनी है कि इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, एंगुलर चिलाइटिस, ग्लोसाइटिस और उसके बाद अर्बिफ्लेविनोसिस और कॉर्नियल वस्कुलराइजेशन। उसके अलावा इसको राइबोफ्लेविन कहते हैं, ये याद रखना, और वॉरबर्ग येलो एंजाइम कहते हैं, ये याद रखना। तो अब ये कैसे याद रखेंगे, पहला तो याद देखो विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं, ये कैसे याद रखेंगे, तो ये हो गया आपका राइबोफ्लेविन। तो आर को लिखने के लिए ही देखो आपको टू आता है आर में, दिख रहा है, आर को लिखना है तो कैसे लिखोगे, ये डंडी बनाई, इसमें ऐसा टू कर दिया तो आर बन गया, डंडी बनाई, इसमें ऐसा टू लगा दिया तो आर बन गया। तो यहीं पे आपको दिख जाएगा कि राइबोफ्लेविन टू, विटामिन बी टू जो होता है उसी से आर बन जाएगा। देख रहे हो, ये हो गया आपका टू, टू में एक डंडी खींच दो तो आर बन जाएगा, तो राइबोफ्लेविन। तो विटामिन, जो विटामिन बी टू होता है वो राइबोफ्लेविन कहते हैं उसको, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया बी टू जो है उसमें एक डंडी खींच दो तो राइबोफ्लेविन। ठीक, उसके अलावा yellow enzyme, Warburg yellow enzyme, तो इसको कैसे याद रखेंगे, तो दो येलो रिबन, रिबन बांधते हैं ना अपन बांध में, बाल में रिबन बांधते हैं, तो ऐसे इमेजिन करो दो येलो रिबन बाँध रहे हैं, दो येलो रिबन।
दो येलो रिबन। तो दो से विटामिन बी टू, येलो से येलो एंजाइम, रिबन से राइबोफ्लेविन। तो ऐसे भी याद कर सकते हो, दो येलो रिबन। याद हो गया? तो ये हो गया आपके विटामिन बी टू। अब आते हैं विटामिन बी थ्री पे। विटामिन बी थ्री को कहते हैं नियासिन और इसकी डेफिशिएंसी से होता है पेलेग्रा। ठीक है, ये तो हमको पता है कि बी थ्री की डेफिशिएंसी से पेलेग्रा होता है और इसको नियासिन कहते हैं। तो ये कैसे याद रखेंगे, इसको नियासिन कहते हैं। सिन, सिन, नियासिन में देखो एक पिक्यूलियर चीज आई, सी आई। तो ये कौन से नंबर का अल्फाबेट होता है? A B C, one two three. Third number का अल्फाबेट होता है सी, तो बी थ्री। बी थ्री जो होता है उसको कहते हैं नियासिन। समझ गए? तो नियासिन सी आपको इसमें मिलेगा, नियासिन। तो सी जो होता है थर्ड नंबर का अल्फाबेट होता है, तो विटामिन बी थ्री याद रहेगा। ऐसे याद कर सकते हो कि विटामिन बी थ्री को नियासिन या नियासिन को विटामिन बी थ्री कहते हैं और इसकी डेफिशिएंसी से पेलेग्रा होता है। ठीक, उसके बाद आता है विटामिन बी फाइव। अब इसमें तो कोई वो नॉलेज नहीं लगाना है उनको, क्योंकि P A N T, penta, penta word हम कहाँ यूज करते हैं? पेंटा वर्ड यूज करते हैं फाइव के साथ, है ना। तो ये तो कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है, पेंटा हम फाइव के साथ यूज करते हैं, तो बी फाइव में पेंटाथेनिक एसिड। ठीक है, तो ये तो सिंपल है कि पेंटोथेनिक एसिड जो है वो विटामिन बी फाइव को, क्योंकि फाइव में हम पेंटा वर्ड यूज करते हैं फाइव की जगह पे, तो pantothenic acid vitamin B five. अब इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है? इसकी डेफिशिएंसी से होता है बर्निंग फीट या फिर सोल सिंड्रोम। और इसको और क्या कहा जाता है विटामिन बी फाइव को? विटामिन बी फाइव को एंटी स्ट्रेस विटामिन भी कहा जाता है। ठीक, तो अब इसको याद कैसे करेंगे कि भैया विटामिन बी फाइव को पेंटोथेनिक एसिड कहते हैं, बर्निंग फीट या सोल सिंड्रोम होता है इसकी डेफिशिएंसी से, और एंटी स्ट्रेस विटामिन भी कहते हैं। तो पहला तो हमने कर लिया था कि भैया फाइव को पेंटा कहते हैं तो पेंटोथेनिक एसिड। ठीक, उसके अलावा ये जो फाइव है, F I V E five, तो एफ फॉर फाइव और एफ फॉर फीट, है ना, तो burning feet five, F for five, F for feet, तो विटामिन बी फाइव से फीट, बर्निंग फीट होता है। उसके बाद फिर ये जो एफ है इसको देखो, सॉरी ये जो फाइव है विटामिन बी फाइव का जो ये फाइव है ये बिल्कुल एस के जैसा दिखता है, तो एस से क्या हो गया आपका सोल सिंड्रोम हो गया, समझ गए? एस से हो गया आपका सोल सिंड्रोम। तो ऐसे याद रख सकते हो। फाइव जो है वो एस के जैसा दिखता है तो एस फॉर सोल सिंड्रोम और five for vitamin B five, याद रहेगा। उसी के अलावा ये जो एस है, ये मतलब ये जो फाइव है वो एस के जैसा दिखता है और एस से हो जाएगा स्ट्रेस, तो फाइव एस के जैसा दिखेगा तो stress, anti stress vitamin, vitamin B five को कहते हैं, और बी फाइव एस के जैसा दिखेगा तो सोल सिंड्रोम। और इनफैक्ट ये जो फाइव है इसको हम पेंटा भी कहते हैं, तो पेंटोथेनिक एसिड, ऐसे याद कर सकते हो विटामिन बी फाइव को। ठीक, तो ये तो हो गया विटामिन बी फाइव का। इसके बाद आते हैं विटामिन बी सिक्स पे। तो भाई बी सिक्स को कैसे याद रखेंगे? तो विटामिन बी सिक्स का दूसरा नाम पहले तो देख लेते हैं, पायरिडॉक्सिन होता है। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है? इसकी डेफिशिएंसी से एनीमिया होता है और पेरिफेरल न्यूरोपैथी होती है। ठीक, विटामिन बी सिक्स इसका नाम होता है पायरिडॉक्सिन, इसकी डेफिशिएंसी से एनीमिया भी होता है और पेरिफेरल न्यूरोपैथी भी होती है। इनफैक्ट इसकी टॉक्सिसिटी से क्या होता है ये भी याद रखना। टॉक्सिसिटी मतलब ज्यादा ले लोगे तब क्या होगा, ज्यादा ले लोगे तो सेंसरी न्यूरोपैथी हो सकती है। ठीक है, कम पेरिफेरल न्यूरोपैथी, टॉक्सिक डेफिशिएंसी से पेरिफेरल न्यूरोपैथी, टॉक्सिसिटी से सेंसरी न्यूरोपैथी। ठीक, इनफैक्ट इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखना है, इस पे एमसीक्यू आते हैं कि किसी को अगर आइसोनियाजिड थेरेपी दी जा रही है या फिर कोई पेशेंट है जो एटीटी पे है, ATT is anti tubercular treatment पे है, तो उसमें भी पायरिडॉक्सिन का लेवल कम हो जाता है, ये देखा गया है। ठीक, तो ये भी याद रखना। उसके अलावा कितनी जरूरत होती है आ, कि भैया पायरिडॉक्सिन कितनी लेनी है, अगर कोई हाई प्रोटीन इंटेक या लो कार्ब डाइट या हाई प्रोटीन डाइट पे होता है तो इसकी ना रिक्वायरमेंट भी बढ़ जाती है। यानी कि जो पायरिडॉक्सिन होती है या विटामिन बी सिक्स होती है उसकी जो डेली रिक्वायरमेंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आपके प्रोटीन इंटेक से। कि ज्यादा प्रोटीन ले रहे हो तो ज्यादा पायरिडॉक्सिन लेनी पड़ेगी, कम प्रोटीन ले रहे हो तो कम पायरिडॉक्सिन या कम विटामिन बी सिक्स से भी काम चल जाएगा। ठीक, तो ये हो गया आपका विटामिन बी सिक्स। अब याद कैसे करेंगे कि भैया इसमें इसको पायरिडॉक्सिन कहते हैं या इसमें पेरिफेरल न्यूरोपैथी होती है या प्रोटीन इंटेक से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये सब याद कैसे करेंगे? तो पहली चीज तो भैया हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं vitamin B six, six, vitamin B six. तो सिक्स में क्या आया? एक्स। एक्स और किसमें आता है? एक्स आता है पायरिडॉक्सिन एक्स आ रहा है पायरिडॉक्सिन में, तो पायरिडॉक्सिन में एक्स आता है, एक्स किसमें आता है, सिक्स में आता है। तो ऐसे याद कर सकते हो कि विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहते हैं या पायरिडॉक्सिन को विटामिन बी सिक्स कहते हैं। ठीक, ये चीज तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके अलावा इसकी डेफिशिएंसी से पेरिफेरल न्यूरोपैथी होती है, ये कैसे याद रखेंगे, तो इसको क्या कहते हैं, पायरी, पी वाई आर आई, ठीक है, P Y R I, pyri, pyri peri, pyri peri, ऐसे याद रहेगा। पायरी से पेरी फेरल न्यूरोपैथी होती है, याद रहेगा। पायरी से पेरीफेरल न्यूरोपैथी, पायरी पेरी, पायरी पेरी, याद रहेगा। तो ऐसे याद कर सकते हो कि पायरिडॉक्सिन से पेरीफेरल न्यूरोपैथी होती है, याद रहेगा। तो ये हो गया। उसके अलावा एक और चीज याद रखनी थी कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रोटीन, तो P for pyridoxine and P for protein. तो पायरिडॉक्सिन का इंटेक प्रोटीन इंटेक के, पायरिडॉक्सिन का डेली रिक्वायरमेंट प्रोटीन इंटेक से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। P for pyridoxine, P for protein, याद रहेगा। ठीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भैया विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहते हैं और इससे पेरिफेरल न्यूरोपैथी होती है डेफिशिएंसी से, और टॉक्सिसिटी भी वही है। देखो एस फॉर सिक्स होता है तो एस फॉर सेंसरी न्यूरोपैथी, ऐसे याद कर सकते हो। तो टॉक्सिसिटी से सेंसरी न्यूरोपैथी होती है। तो ऐसे आप विटामिन बी सिक्स के बारे में याद कर सकते हो। उसके बाद आता है विटामिन बी सेवन, इसको कहते हैं बायोटिन, और इसकी डेफिशिएंसी से हो जाता है डर्मेटाइटिस। और एक और चीज याद रखना, पहली चीज तो ठीक है कि बी सेवन को बायोटिन कहते हैं और इसकी डेफिशिएंसी से डर्मेटाइटिस हो जाता है। अब एक चीज वो होते हैं ना एकदम जो जिमर्स वगैरह होते हैं मूवीज वूवीज में, रॉकी वगैरह और इन सब में आपने देखा होगा एकदम ऐसे कच्चे अंडे फोड़ के पी गए, एकदम उससे बॉडी शॉडी बन जाती है। लेकिन उसमें क्यों कहा जाता है कच्चा अंडा नहीं खाना चाहिए? क्यों? क्योंकि जो कच्चा अंडा होता है ना, कच्चे अंडे में होता है एविडिन, और एविडिन जो लोग रहते हैं ना, एविडिन बायोटिन की डेफिशिएंसी करा देता है। तो जो लोग ऐसे कच्चे अंडे पी नहीं जाते हैं उनमें विटामिन बी सेवन या बायोटिन की डेफिशिएंसी हो जाती है। ठीक, इसीलिए, और इसीलिए उनमें देखा होगा कि उनमें डर्मेटाइटिस बहुत पाया जाता है। क्यों? क्योंकि भैया बायोटिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी क्योंकि कच्चे अंडे में एविडिन होता है। ठीक, तो ये सारी चीजें हमको याद रखनी है कि बी सेवन को बायोटिन कहते हैं, बायोटिन की डेफिशिएंसी से डर्मेटाइटिस हो जाता है। और किन लोगों में बायोटिन डेफिशिएंसी देखी जाती है? तो वो लोग जो कच्चा अंडा पीते हैं, क्योंकि कच्चे अंडे में एविडिन पाया जाता है और एविडिन जो होता है वो बायोटिन की डेफिशिएंसी करा देता है। ठीक, इसलिए बोलते हैं कच्चा अंडा नहीं खाओ, अंडे को उबाल के या पका के खाओ। क्यों? क्योंकि जैसे ही अंडे को हीट करोगे, यानी कि जैसे ही एविडिन को हीट किया जाता है, हीट एविडिन को इनहिबिट कर देती है। तो जैसे ही आपने अंडे को उबाला या गर्म किया तो जो हीट आपने अंडे को दी उससे एविडिन इनहिबिट हो जाता है, और इनहिबिट होता है तो इसीलिए वो बायोटिन डेफिशिएंसी नहीं करा पाता। इसलिए अंडे को हमेशा उबाल के या पका के खाना चाहिए। कच्चा खाओगे तो उसके अंदर जो एविडिन है वो निपटेगा नहीं या इनहिबिट नहीं होगा और वो बायोटिन की डेफिशिएंसी करा देगा। ठीक, तो ये हो गया आपका विटामिन बी सेवन। अब इसको याद कैसे करेंगे कि बी सेवन को बायोटिन कहते हैं? तो एक बहुत अच्छा कपड़ा आता है, उसको आपने देखा होगा, क्या? सैटिन, सैटिन का कपड़ा आता है ना, सैटिन। तो ये कैसे होता है? सैटिन, तो बी सेवन, सेवन को क्या कहते हैं? सात कहते हैं, सात टिन, सैटिन, सैटिन, तो सात टिन, सैटिन, तो टिन इज बायोटिन, तो सात विटामिन बी सेवन को बायोटिन कहते हैं। ऐसे याद कर सकते हो, बायोटिन। अब देखो T for tin, T for titis, dermatitis, तो देखो दो दो टी आ रहे हैं, ऐसे ही बायोटिन में भी टी आ रहा है, तो ऐसे याद कर सकते हो कि बायोटिन की डेफिशिएंसी से डर्मेटाइटिस होता है। ठीक, तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके अलावा जैसे हमने सैट टिन किया था, वैसे ही सात दिन कर सकते हो, सात दिन, तो दिन इज एविडिन, तो एविडिन, डिन, टिन, डिन, टिन, तो एविडिन जो होता है वो टिन, बायोटिन की डेफिशिएंसी करा देता है। तो ऐसे भी याद रख सकते हो, सात दिन, सात दिन, सैटिन सात दिन, सैटिन से बायोटिन और सात दिन से एविडिन, तो एविडिन जो होता है वो बायोटिन की डेफिशिएंसी करा देता है। तो ऐसे आप याद कर सकते हो विटामिन बी सेवन को। ठीक, आगे चलते हैं विटामिन बी नाइन पे। तो विटामिन बी नाइन को हमने शुरू से पढ़ते आ रहे हैं iron folic acid, iron folic acid, लेकिन फोलिक एसिड होता क्या है? विटामिन बी नाइन होता है। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है? इसकी डेफिशिएंसी से मेगलोब्लास्टिक एनीमिया हो जाता है या न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट भी देखा जाता है। इसीलिए तो जो प्रेग्नेंट लेडी होती हैं, जो प्रेगनेंसी में हम आयरन फोलिक एसिड क्यों देते हैं? आयरन तो हम माँ के लिए देते हैं कि एनीमिक होती हैं। उसके अलावा फोलिक एसिड क्यों देते हैं? फोलिक एसिड देते हैं जिससे कि बच्चे में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट ना हो, क्योंकि फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट देखा जाता है, इसलिए फोलिक एसिड प्रेगनेंसी में दिया जाता है। ठीक, तो इसकी डेफिशिएंसी से मेगलोब्लास्टिक एनीमिया और न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होते हैं। अब किसमें ज्यादातर ये पाया जाता है?
तो वेजिटेबल्स जैसे स्पिनच, पालक हो गई आपकी, या पनीर हो गया, इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फोलिक एसिड पाया जाता है, तो ये काफ़ी rich source of vitamin B nine होते हैं। अब इसकी डेली रिक्वायरमेंट में भी कई बार सवाल आ जाता है कि फोलिक एसिड की डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है, तो प्रेगनेंसी में करीब 500 माइक्रोग्राम और लैक्टेशन यानी कि लैक्टेटिंग मदर जो होती हैं उनमें करीब 300 माइक्रोग्राम। उसके अलावा जो एडल्ट लेडीज होती हैं या एडल्ट लोग होते हैं उनमें 200 माइक्रोग्राम। बच्चों की बात करें तो पाँच उम्र से बड़ा, पाँच साल से बड़ा है अगर बच्चा तो 150 माइक्रोग्राम, और फिर उनसे छोटे बच्चे जो होते हैं उनमें 100 माइक्रोग्राम। तो इनकी वैल्यूज को याद रखना, इसकी वैल्यूज पे कभी-कभी क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक, अब इनको याद कैसे करेंगे, मतलब याद कैसे करेंगे कि भैया बी नाइन को फोलिक एसिड कहते हैं, ये कैसे याद रखेंगे। उसके अलावा बी नाइन या फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी से मेगलोब्लास्टिक एनीमिया होता है, या विटामिन बी नाइन की डेफिशिएंसी से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होता है, ये कैसे याद करेंगे। उसके अलावा कि भैया प्रेगनेंसी में कितना देना है ये कैसे याद रखेंगे, या लैक्टेशन में कितना ज़रूरत होती है ये कैसे याद रखेंगे, ये देखते हैं। तो पहली चीज़ तो हम क्या पढ़ रहे हैं, विटामिन बी नाइन, नाइन ऐसी बनता है ना, तो नाइन आपका बना, नाइन को उल्टा कर दो तो ऐसा हो जाएगा। अब इसमें से एक डंडी बस हटा दो तो क्या बन गया, एफ बन गया, तो एफ फॉर फोलिक एसिड, समझ गए। तो ये है आपका नाइन, नाइन को उल्टा कर दो और एक डंडी हटा दो तो बन जाएगा एफ, तो एफ फॉर फोलिक एसिड, ऐसे याद कर सकते हो। अब एक और चीज, फोलिक एसिड में आ रहा है आपका एल, तो एल और किसमें आ रहा है, एल आ रहा है मेगलोब्लास्टिक एनीमिया में। यहाँ देखो दो दो एल आ रहे हैं, मेगलोब्लास्टिक एनीमिया, तो फोलिक एसिड का एल और मेगलोब्लास्टिक एनीमिया के एल, ऐसे भी याद कर सकते हो। इनफैक्ट नाइन जो है, नाइन को N I N E nine, तो एन जो है नाइन का एन से आ जाएगा आपका neural tube defect, vitamin B nine की डेफिशिएंसी से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होता है, ऐसे भी याद कर सकते हो। ठीक, उसके बाद एक और चीज याद रखना है कि भैया प्रेगनेंसी में कितना देते हैं, तो प्रेगनेंसी का पी हो गया, तो प्रेगनेंसी के पी से हो गया पी फॉर पाँच, तो प्रेगनेंसी में 500 माइक्रोग्राम देते हैं, ऐसे याद कर सकते हो। उसके अलावा लैक्टेशन में कितना देना है, तो लैक्टेटिंग मदर में कितना देना है, ऐसे होता है ना लैक्टेशन मतलब कि बच्चा हो गया, बच्चे को पिला रहे हैं यानी मदर है, तो लैक्टेटिंग मदर में तो ये एम को अगर टेढ़ा कर दो तो हो जाएगा तीन, तो लैक्टेटिंग मदर को आपको देना है 300 माइक्रोग्राम, याद रहेगा। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो।
ठीक, तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया बी नाइन को क्या कहते हैं, बी नाइन की डेफिशिएंसी से क्या होता है और बी नाइन को कितना कितना चाहिए। ठीक, उसके बाद आते हैं विटामिन बी ट्वेल्व पे। बी ट्वेल्व का दूसरा नाम होता है कोबालामिन। ठीक, और विटामिन बी ट्वेल्व या कोबालामिन की डेफिशिएंसी से होता है मेगलोब्लास्टिक एनीमिया। ओके, और, अ, ये इसका जो रिचेस्ट सोर्स होता है ना, ये नॉन वेजिटेरियंस में पाया जाता है, that is liver. जो मटन वगैरह खाते हैं ना, कलेजी वगैरह जिसको बोलते हैं, तो लीवर काफी रिचेस्ट सोर्स कहा जाता है कोबालामिन या विटामिन बी ट्वेल्व का। ठीक, अब इसको याद कैसे करेंगे कि भैया सबसे पहले चीज तो कि विटामिन बी ट्वेल्व को कोबालामिन कहते हैं। तो विटामिन बी ट्वेल्व को क्या कहते हैं? विटामिन बी ट्वेल्व को को बारह मिन कहते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व को क्या कहते हैं? कोबालामिन। तो आप बोलोगे सर आपने तो एल की जगह पे आर लगा दिया, तो सिंपल है, अगर आप कोबालामिन बोलो तो उसमें बारह तो सुनाई दे रहा है ना, कोबारामिन, तो कोबारा, बाला इज बारह, तो कोबारामिन, तो बारह क्या होता है? बारह, हिंदी में ट्वेल्व को क्या कहते हैं? बारह कहते हैं। तो कोबारामिन, विटामिन बी ट्वेल्व का दूसरा नाम कोबारामिन, कोबालामिन होता है, अपन ऐसे याद कर सकते हैं कोबारामिन। ठीक, ये ऐसे याद कर सकते हो कि विटामिन बी ट्वेल्व को क्या कहते हैं। दूसरी चीज इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, तो कोबालामिन में क्या आ रहा है? एल, तो एल हमको मिलता है मेगेलोब्लास्टिक एनीमिया में, तो ये हो गया आपका एल। मेगलोब्लास्टिक एनीमिया में दो दो एल है, तो कोबालामिन में भी एक एल है। इनफैक्ट रिचेस्ट सोर्स भी एल से ही होता है। कोबालामिन का जो एल होता है वही एल फॉर लीवर होता है। तो कोबालामिन, मेगलोब्लास्टिक एनीमिया, लीवर, ऐसे आप याद कर सकते हो। और इसीलिए क्योंकि रिचेस्ट सोर्स इसका लीवर होता है, तो इसीलिए जो स्ट्रिक्ट वेजिटेरियंस होते हैं ना, जो सिर्फ सब्जियां वगैरह खाते हैं, उनमें कोबालामिन या विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी देखी जाती है और इसलिए उनमें मेगलोब्लास्टिक एनीमिया ज्यादा पाया जाता है। समझ गए? तो ये हो गया विटामिन बी ट्वेल्व या कोबालामिन। ठीक, समझ में आ गया? तो ये हो गए आपके सारे विटामिन बी, यानी कि vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व। ठीक, अब आगे आते हैं विटामिन बी सी पे, sorry vitamin B C, vitamin C पे। तो विटामिन सी जो है उसको क्या कहते हैं यार, ये हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। अब विटामिन सी किसमें किसमें पाया जाता है ये हमको पता है यार, जितने भी खट्टी चीजें उनमें विटामिन सी डाल दो। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, तो ये भी बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, स्कर्वी, है ना। तो इस पे भी ऐसे कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मगर इस पे एक एमसीक्यू बड़ा अजीब सा आया था कि सीताफल में कितना विटामिन सी होता है। तो सीताफल में पांच मिलीग्राम पर हंड्रेड ग्राम से भी ज्यादा सीताफल में विटामिन सी पाया जाता है। ठीक, तो ये याद रखना, क्योंकि हम बोलते हैं सीताफल तो बड़ा मीठा है तो इसमें नहीं होगा विटामिन सी, तो इसमें भी होता है। कितना होता है? इतना होता है। ठीक, याद तो यार याद करने की जरूरत है नहीं, ये हमको पता है बचपन से एस्कॉर्बिक एसिड स्कर्वी। फिर भी अगर करना है तो देखो एस्कॉर्बिक में सी आता है, स्कर्वी में भी सी आता है, तो विटामिन सी ऐसे भी याद कर सकते हो। वैसे तो हमको बचपन से पता है। कितना होता है सीताफल में, तो एस फॉर सीताफल और एस फाइव जैसा दिखता है, तो सीताफल में पांच मिलीग्राम पर हंड्रेड ग्राम के आसपास पाया जाता है। ऐसे याद कर सकते हो। ठीक, उसके बाद आता है विटामिन डी। तो डी में भी दो होते हैं, डी टू और डी थ्री। डी टू जो होगा वो अर्गोकैल्सिफेरॉल होगा, डी थ्री जो है वो कोलिकैल्सिफेरॉल होगा। विटामिन डी की डेफिशिएंसी से क्या होता है, ये भी हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी से रिकेट्स होता है। मगर एक चीज याद रखना, रिकेट्स होता है चिल्ड्रन में, जबकि बड़ों में अगर विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो तो वो ऑस्टियोमलेशिया कराता है। ठीक, तो चिल्ड्रन में विटामिन डी की डेफिशिएंसी से रिकेट्स होता है, जबकि एडल्ट्स में विटामिन डी की डेफिशिएंसी से ऑस्टियोमलेशिया होता है। ये याद रखना, वैसे तो पता होगा पर फिर भी याद रखना। अब विटामिन डी चाहिए तो क्या है, कुछ नहीं है, मतलब आप सनलाइट में पांच मिनट के लिए दिन में एक बार बैठ जाओ तो आराम से आपको विटामिन डी मिल जाएगा। ठीक है, तो पांच मिनट अगर आप सनलाइट में बैठते हो तो वो आपके शरीर में विटामिन डी का सिंथेसिस कराने के लिए काफी है। अब ये विटामिन डी के सिंथेसिस की जो पूरी की पूरी साइकिल है, इसको हम अलग से नहीं पढ़ेंगे, वो psm का हिस्सा नहीं है। अब उसको पढ़ने जाएंगे तो फिर उसी में पढ़े रहेंगे। तो अभी बस इतना याद रखना है कि भैया पाँच मिनट एक दिन में पाँच मिनट की सनलाइट काफी होती है, जितने रिक्वायरमेंट है विटामिन डी की उसको सिंथेसाइज करने के लिए। ठीक, एक और सवाल आता है कि जो विटामिन डी का most active physiologically active form, most physiologically active form कौन सा है, तो उसको कहते हैं कैल्सीट्रायोल। ठीक, उसके अलावा एक और चीज, हालांकि ये आपको मेडिसिन वगैरह में पढ़ाया जाएगा, फिर भी कि भाई रिकेट्स में क्या दिया जाता है, कौन सी थेरेपी दी जाती है, तो स्टॉस थेरेपी रिकेट्स में दी जाती है, इसको भी याद रखना, इस पे भी एमसीक्यू आता है। ठीक, तो ये हो गया आपका विटामिन डी। अब आते हैं विटामिन ई पे। ई को क्या कहते हैं? ई को कहते हैं टोकोफेरॉल। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है? इसकी डेफिशिएंसी से होता है हीमोलिटिक एनीमिया इन न्यूबॉर्न्स। और इसके रिच सोर्स में क्या क्या आएगा? इसके रिच सोर्स में ज्यादातर ऑयल्स ही आते हैं। देखो सनफ्लावर ऑयल आएगा, वीट जर्म ऑयल आएगा, सोयाबीन या सोयाबीन ऑयल आएगा, ये सभी विटामिन ई के काफी रिच सोर्स कहे जाते हैं। ठीक।
तो इनको याद रखना। अब याद कैसे करेंगे कि, अ, ई, विटामिन ई को क्या कहते हैं, जैसे हमने अलग-अलग याद किया ना। आप बोलोगे सर ये बार-बार टोका मत करो यार कि इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, जब भी ये आदमी दिखता है इसको टोक देते हो। तो क्या करते हो आप, ई को टोको मत सर। अपन बोलते हैं ना सर हमारे फ्रेंड को टोका मत करो, तो क्या बोलते हैं सर ई को टोका मत करो यार, ई को टोको मत, ई को टोको मत, ई को टोको, ई को टोको, ई को टोको। तो ई टोको, जैसे ही ई दिखे इसको टोक दो, जैसे ही ई दिखे इसको टोक दो। ऐसे ही होते हैं ना टीचर, ई दिखे इसको, ये दिखे और इसको टोक दो, ई को टोको, तो ई टोको, ई टोको, ई टोको। तो विटामिन ई को क्या कहते हैं, टोकोफेरॉल कहते हैं। ऐसे याद कर सकते हो। उसके अलावा किसमें पाया जाता है, तो टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल में देखो एक ओ आया, दो ओ आया, तीन तीन ओ आए। तो ओ से क्या होता है, ओ से होता है ऑयल। तो अलग-अलग ऑयल्स जो होते हैं, जैसे कि सनफ्लावर ऑयल हो गया, जैसे कि व्हीट जर्म ऑयल हो गया, जैसे कि सोयाबीन ऑयल हो गया। तो vitamin E, in fact vitamin E की कैप्सूल्स भी देखोगे तो ऐसे ऑयल वाले फॉर्म में आती है। तो विटामिन ई तो आपको ऑयल्स में ज्यादा मिलेगा, sunflower oil, wheat germ oil, soybean oil, इनमें। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो, ठीक है। और इनफैक्ट, आ, जब हम ऑयल बोलते हैं तो उसमें भी एक ई आता है, हम बोलते हैं ना ऑयल, तो उसमें भी एक्चुअली ई आ ही जाता है, तो विटामिन ई ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक। तो ये हो गया आपका विटामिन ई। उसके बाद आता है विटामिन के, तो भैया उसको फाइलोक्विनोन भी कहते हैं, उसके अलावा मेनाक्विनोन भी कहते हैं, उसके अलावा मेंडियन भी कहते हैं। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, तो इसकी डेफिशिएंसी से हेमरेजिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न होता है। याद रखना, आपने कभी भी डिलीवरी वगैरह देखी है तो डिलीवरी के जस्ट बाद ही विटामिन के का इंजेक्शन लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि विटामिन के की डेफिशिएंसी से हेमरेजिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न होता है, इसलिए उसको दिया जाता है। तो ये याद रखना। ये आपने देखा तो होगा जब आप गायनी आइनी ऑब्स गायनी की पोस्टिंग गए होगे या डिलीवरी के बाद आपने देखा होगा विटामिन के का इंजेक्शन, पर लगाया क्यों ये पता था? अब पता है, क्योंकि इसकी डेफिशिएंसी से न्यूबॉर्न में हेमरेजिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न होती है, इसीलिए आफ्टर बर्थ इसको लगाया जाता है इसका इंजेक्शन, ठीक। उसके बाद डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है, तो point zero three milligram पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से इसकी, अ, रिक्वायरमेंट होती है। और याद रखना कि विटामिन के डेफिशिएंसी किन में पाई जाती है, उन लोगों में जिनमें एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट बहुत लंबे समय तक, प्रोलॉन्ग यूज जिन लोगों में एंटीबायोटिक्स का होता है, उनमें विटामिन के की डेफिशिएंसी देखी गई है, ठीक। तो ये हो गया आपका विटामिन के, ठीक। तो इतना एटलीस्ट आपको vitamins के बारे में पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो यार देखो थ्योरी में तो ऐसा उतने इंपॉर्टेंट नहीं है ये, वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला। थ्योरी में ठीक है, आपसे पूछ सकते हैं कि भैया vitamins के नाम बता दो या इन्यूमरेट कर दो विटामिन बी को, तो ये सब पूछ सकते हैं, लेकिन मुख्यतः तो जो सवाल पूछते हैं ना वो वाइवा में पूछते हैं। अब वाइवा में क्या पूछते हैं, पहली चीज तो भाई ये पूछ लेते हैं कि vitamins और उनके नाम बताओ। तो आपको एटलीस्ट नाम बताते आना चाहिए कि विटामिन ए को क्या बोलते हैं, B one two three, B five six seven, B nine, B twelve को क्या बोलते हैं, सी डी ई के इनको बोलते क्या है। ये आपके वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि इनके नाम बता दो। सेकंड चीज वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि भैया इनकी डेफिशिएंसीज बता दो कि सबकी डेफिशिएंसी से क्या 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 होता है, ये वाइवा में पूछते हैं। उसके अलावा रिचेस्ट सोर्स भैया विटामिन बी का, बी वन का रिचेस्ट सोर्स क्या है। और एक वाइवा का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वेजिटेरियन, स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन है तो उसमें कौन सी डेफिशिएंसी पाई जाएगी, कौन सी विटामिन की, ये पूछा जाता है। एक वाइवा का क्वेश्चन और है कि कच्चा अंडा खाने को या कच्चा अंडा पीने को क्यों नहीं बोलते, ये क्यों नहीं सजेस्ट किया जाता, तो उसका भी जवाब आपको पता होना चाहिए। ये भी वाइवा में कई बार पूछा जाता है। और वाइवा में एक सीधा पूछ लिया जाता है स्टॉस थेरेपी किसमें दी जाती है ये बताओ, तो ये बताते आना चाहिए। और इनफैक्ट ये भी वाइवा में पूछ लिया जाता है कि डिलीवरी के जस्ट बाद विटामिन के का इंजेक्शन बच्चे को क्यों दिया जाता है, तो ये भी आपको बताते आना चाहिए। ठीक, तो ये तो हो गया आपका वाइवा का। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे आपको हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो विटामिन बी वन पे आया है कि भैया इसकी डेफिशिएंसी से लैक्टिक एसिडोसिस होता है, इस पे आया है। रिचेस्ट सोर्स पे आया है, होल ग्रेन होता है, ग्राउंडनट पे भी एमसीक्यू आया है और इसका रिकमेंडेड डेली अलाउंस पे भी एमसीक्यू आया है विटामिन बी वन के। ठीक, उसके बाद विटामिन बी टू की डेफिशिएंसी पे क्वेश्चन आया है, एंगुलर चेलाइटिस, ग्लोसाइटिस और कॉर्नियल वास्कुलराइजेशन पे। और इस पे भी क्वेश्चन आया है कि वॉरबर्ग येलो एंजाइम किसका दूसरा नाम होता है, तो विटामिन बी टू या राइबोफ्लेविन का। ठीक, एमसीक्यू आपको ये भी आया है कि बर्निंग फीट सिंड्रोम या सोल सिंड्रोम किसमें देखा जाता है, तो पेंटोथेनिक एसिड या विटामिन बी फाइव की डेफिशिएंसी से होता है। और anti stress vitamin, anti stress vitamin किसको कहते हैं, इस पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है। ठीक, आपको पेरिफेरल न्यूरोपैथी किससे होती है, किसकी डेफिशिएंसी से होती है, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। या सेंसरी न्यूरोपैथी किसकी टॉक्सिसिटी से होती है, या आइसोनियाजिड थेरेपी, इस पे वाइवा में भी क्वेश्चन पूछते हैं, याद रखना, और एमसीक्यू भी इस पे आया हुआ है कि आइसोनियाजिड थेरेपी से किसकी डेफिशिएंसी हो जाती है। और डेली रिक्वायरमेंट पे भी एमसीक्यू आया है कि भैया जितना ज्यादा प्रोटीन उतनी ज्यादा पायरिडॉक्सिन की डेली रिक्वायरमेंट, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है।
बायोटिन, इस पे एमसीक्यू आया है कि बायोटिन किसका दूसरा नाम है, तो विटामिन बी सेवन का। इनफैक्ट रॉ एग में ऐसा क्या होता है जिसके कारण बायोटिन की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो that is avidin होता है, तो एविडिन पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। ठीक, उसके बाद मैं बात करूं अगर फोलिक एसिड की, तो इसकी डेफिशिएंसी से क्या-क्या चीज़ें हो जाती हैं, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। ये किस में पाया जाता है, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। और डेली रिक्वायरमेंट प्रेग्नेंट लेडी और पाँच साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे या छोटे बच्चों में कितनी होती है, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। बी ट्वेल्व पे एमसीक्यू आया हुआ है कि इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, मेगलोब्लास्टिक एनीमिया। और एक और चीज आई हुई है कि स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन में किसकी डेफिशिएंसी देखी जाती है, तो कोबालामिन या विटामिन बी ट्वेल्व की, इस पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है। ठीक, उसके बाद बात करूं अगर विटामिन सी की, तो उसमें सीताफल पे आया हुआ है कि कितना होता है सीताफल में। विटामिन डी की बात करूं तो कितना सनलाइट काफी है एक दिन में, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। कौन सा मोस्ट फिजियोलॉजिकली एक्टिव फॉर्म है विटामिन डी का, तो कैल्सिट्रायोल, इस पे भी आया हुआ है। और स्ट्रॉस थेरेपी किस में देते हैं, तो रिकेट्स में देते हैं, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। ठीक, फिर विटामिन ई की बात करें तो ये इसके रिच सोर्स क्या होते हैं, इन पे एमसीक्यू आया हुआ है। विटामिन के की बात करें तो एंटीबायोटिक को ज़्यादा लंबा यूज करते हैं जिनमें, उनमें विटामिन के की डेफिशिएंसी होती है, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है, तो इसको भी याद रखना। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको vitamins, vitamins के नाम, उनकी डेफिशिएंसी से होने वाली बीमारियां और कुछ कुछ छोटे-छोटे वन लाइनर्स के बारे में पता ही होनी चाहिए। Thank you.